अज़ाले क्राइब भोड दिस इस बिलाद वाफ इडिवारी सिर्कारों भाई आज की इस वीडियो के रपन बॉक्स करने वाले है रेड्मी का एक ऐसा फोन जो के इससे पहले लाउच हो चुका है बट ये उसका अपग्रेड़िड मॉडल है ये उसका निया मॉडल है और इस मॉडल के अंदर जो सबसे बड़ा हाइलाइट है वो इसका प्रोसेसर और इसकी परफॉर्मन्स होने वाली है बेसिकली रेड्मी A1 प्लस के नाम से एक डिवाइस कुछ तैम पहले लाउच होई थी और पाकिस्तानी मार्केट के अंदर वो बहुत ज़्यादा सुक्सेस्फल डिवाइस थी लेकिन वो मॉबाइल फोन मीडिया टेक A22 के चिपसेट के साथ आता है जो के काफी हते के केंटी लेवे का चिपसेट है और उसका जो वेरियंट पाकिस्तानी मार्केट में लाउच हुआ था वो दो जीबी रैम वाला वेरियंट लाउच हुआ था अब ये जो मॉबाइल फोन है इसका नाम है रेड्मी A2 प्लस और ये जो मॉबाइल फोन है इसका प्राइस टैग है 24,999 ये मॉबाइल फोन कहां कहां पर अवेलेबल है उसकी डीटेल्स आपको यहां पर मिल जाएंगी और डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी छोड़ दूँगा जहां से जाकर आप इसको परचेस कर सकते हैं ये जो ब्लैक मार्केट वाले लोग हैं वो जाकर पहले ओडर जरूर प्लेस कर देते हैं तो बाइदे टाइम ये वीडियो पोस्ट होगी आप सीधा जाएं इसका ओडर प्लेस कर दें अगर आप ये परचेस करने का सोच रहे हैं क्योंकि अगर ये आउट उस्टाउक हो गया तो उसके बाद ये ब्लैक मार्केट में महंगा बिकने लग जाएगा अब रेड्मी A2 प्लस जो है ये दिखने में काफी हद तक रेड्मी A1 प्लस जैसा ही लगता है विच इस स्टिल एन एंट्री लेवल गेमिंग चिप बिल्कुल एंट्री लेवल का गेमिंग चिप है लेकिन अगर आप इसको A22 से कंपेर करते हैं तो आल्मोस्ट डबल परफॉर्मंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है 8 Mega Pixel का Back Camera System जो है वो दिया गया है डेवल कैमरा सिस्टम है Fingerprint scanner यहाँ पर देखने को मिल जाता है और Long Lasting 5000 MS की बैटरी देखने को आपको मिल जाती है Colors कि एगर आप बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको तीन colors ही देखने को मिल रहे हैं एक इसका यह blue color है एक इसका green color और एक black color है Again editor यहाँ पर उसका exact नाम डाल देगा क्योंकि हमने Redmi और Xiaomi के case में देखा है कि इनके नाम कभी simple नहीं होते तो यह जो blue है इसका नाम कुछ और होगा यह जो green है यह हो सकता है I don't know यहाँ पर exact नाम जो हो आजाएंगे Box को हम open कर लेते हैं मैं एक बात यहाँ पर clear करता चलू कि इस point के ऊपर हम लोग देख रहे हैं कि काफी बहतर options जो है वो market के अंदर आने लग गई है और यही वज़ा है कि अब हमें अच्छे phones भी जो है वो कम price में देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर आपको जो केबल देखने को मिल जाती है यह Micro USB वाली केबल है Type A to Micro USB मेरे इसाब से यार आप Type C का टाइम आ गया है और जब model अपडेट करी रहे थे तो Type C केबल डाल देनी चाहिए थी यहाँ पर यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ प्रोसेसर का चेंज करना चाहरा था जिसकी वायसे हमें अभी भी Micro USB केबल देखने को मिल रही है अधन दाट 10W की charging आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है जो के इस price range के आपसे काफियत तक standard है हमें usually 10W ही देखने को मिलती है और यहाँ पर भी वही charger जो है वह आपको इस box के दर देखने को मिल रहा है फोन को हम यहाँ पर इस wrapper से निकाल लेते हैं कुछ highlights mention की गई है जो के मैं आपको अल्रेडी बता चुका हूँ तो इसका यह जो plastic का sheet है यह भी हम remove कर लेंगे mobile phone यहाँ पर already है I think मेरे team ने setup कर लिया है तो इसको सिर्फ on करने की देर है जितनी दिर में यह on होगा हम बाकी चीजों के उपर जो एक नजर है वो डाल लेंगे design जैसे मैं बता चुका हूँ कि exactly वैसा ही है जैसा A1 plus के अंदर था काफी industrial type का design है और यह जो mobile phone है क्योंकि एक ऐसी price category में आता है जहां पर आप जादा rugged phones लेना चाहरे हैं तो उसकी वज़ा से ही यह मुकमल single unibody plastic design में आता है जिसका फाइदा यह है कि अगर यह गिरेगा भी तो क्योंकि यह plastic build है तो इसके टूटने के chances काफी कम है और back पर भी इसके scratch पढ़ने के chances काफी कम है आप देख रहे हैं अगर इस पर निशान डालने की कोशिश भी करता हूं तो यह straight up plastic से बना हुआ है जो के premium look तो नहीं provide करता बड़ durability वाली साइट से काफी solid होने वाला है fingerprint scanner यहां पर दिया गया है जो के body के साथ flush है बैक पर dual camera setup है एक चीज़ जो के इंट्रस्टिंग है वह यह है के अंदर भी और यहां पर भी आपको जो speaker system है उपर वाली साइट पर देखने को मिलता है पहरी नजर में लगता है डियो पर यह SIM slot वाली situation है उसको check out कर लेते हैं कि SIM card का क्या scene है वैसे तो यह mobile phone अब 14GB की storage के साथ आ रहा है तो I don't think तो कि जातर लोग memory card की option यूज़ करेंगे बट यहां पर memory card की option भी दी गई है और अगर आप SIM slot को गौर से देखते हैं तो इसके अंदर rubble का यह gasket भी दिया गया है जो कि किसी हद तक इसको water protection भी provide कर देगा तो हलका फलका अगर पानी पड़ता है उन्होंने किसी हद तक इसके अंदर protection है वो भी आपको provide कर दी है mobile phone यहां पर on हो चुका है और सबसे पहली चीज़ जो कि आप लोग notice कर रहे होंगे और जो मैंने भी notice की थी वह यह है कि इस mobile phone के अ अगर वो me UI के सारे features डाल देते हैं full-fledged me UI डाल देते हैं तो भाई वो properly वर्क ही नहीं करेगा यहां पर Android 13 का go edition दिया गया है अब क्योंके Android 13 है तो आपको यहां पर latest security updates तो देखने को मिल जाएंगी बट कुछ ऐसी software's हैं जिनके सिरफ light versions इसके अंदर install हो सकते हैं अब यह यहां पर सोच यह है कि यह mobile phone क्योंके entry level का mobile phone है तो यहां पर इस चीज़ पर focus नहीं किया जा रहा कि इसकी performance आज कैसी है इसके अंदर Android 13 go install करने के बड़ी reasoning यह है कि यह mobile phone एक खास हद तक जाए लेकिन वो जो performance है वो reliably काफी सालों तक आपको provide करें और वो चीज़ हम इसकी overall UI में भी देखते है कि काफी barebone किसम का UI का interface है आपको देखने को मल जाता है पहली नजर में लगता है कि Google Pixel टाइप की कोई device है क्योंकि इसके अंदर जो operating system है उसकी look वैसे ही provide की गई है and 22 benchmark हमने इसके उपर run करने की कोशिश किया उसकी running जो है वो इसके उपर complete नहीं हुई लेकिन बाकी benchmark में जब हमने test out किया है तो पुराने version के निजबत इसकी performance है वो almost double है पब जी light के अगर आप performance की बात करते है तो इस mobile phone के उपर आपको HD पे extreme frame rate जो है वो देखने को मिल जाता है PUBG light पे extreme performance का मतलब भी यह है कि आप PUBG light चला सकेंगे नॉर्मल PUBG नहीं चलेगी लेकिन light जो है वो अपनी maximum setting पर चलेगी तो आपको यह नहीं होगा कि mobile phone over the time बहुत जादा slow हो जाए जो कि हमने एकसर phone में देखा है कि वो भारी software के साथ आ जाते हैं और जैसे software अपडेट होती है eventually mobile phone काफी जादा slow हो जाता है camera के अगर आप बात करते हैं तो इसके अंदर front camera 5 megapixel का दिया गया है जो कि हमें 5 megapixel के साथ से काफी जादा decent लगा है हमने usually 8 megapixel और 13 megapixel भी देखे हैं जो कि इस लेवल की quality प्रोवाइड नहीं करते and I'm assuming कि इसके पीचे किसी हद तक फरक ये भी है कि क्योंके processor increase हुआ है तो यहाँ पर जो graphic का इसका सारा scene है और जो इसका image processor है वो भी change हुआ है और even back camera के अंदर अगर आप देखें तो 8 megapixel के साथ से ये daytime में काफी decent results प्रोवाइड कर देता है on the other hand में ये बात भी कहना चाहूंगा कि जब low light आती है तो इस mobile phone को थोड़ी सी suffering हो जाती है तो अगर कोई भी ऐसा environment हो जहाँ पर light का थोड़ा सा issue रहे तो ये mobile phone थोड़ा बहुत सफर करता है बट अगर आप 13 megapixel वाले camera's बाकी companies के compare कर रहे हैं तो यहाँ पर यह जो 8 megapixel है उस level की performance आपको definitely provide कर देता है अगर आप mode वगरा की बात करते हैं तो यहाँ पर जो video mode दिया गया है यह back camera के अंदर आपको 1080p resolution दे देता है और front camera भी अगर हम open करें तो 1080p resolution मिल जाती है portrait mode भी आपको front back दोनों में मिल जाता है night mode यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिला और HDR भी यहाँ पर available है तो basic चीजें दी गई हैं को बहुत जादा features नहीं दीए गए बट जो features दीए गए हैं वो अपनी अच्छी potential पर चलेंगे for example अगर आप इस mobile phone में तस्वीर खेंचते हैं तो इसकी जो तस्वीर खेंचने का time है वो बहुत जादा नहीं है जैसे मैंने बताया है feature कम दिये गए हैं बट जो दिये गए हैं वो अपनी maximum potential पर चलेंगे 5000 ms की बैटरी दी गई है जो के Mediatek के Helio G36 के साथ आपको at least 1.5 दिन का बैटरी बैक अप प्रोइड कर देगी मैं description के अंदर link छोड़ दूँ है जहां से जाकर आप इसको purchase कर सकते हैं इस वीडियो में इतना ही अपना ख्यार रिखेगा किसी नेक्स वीडियो में लगात होगी दिस इस बिलाल से निगों आप अलहाफ़र